डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं Class 12th के physics सेक्शन को पढ़ते हैं। जैसे कि पता है आपको, हम लोग physics में पिछले दिन प्रेरित्रों के श्रेणी क्रम और समांतर क्रम समूहन पढ़ रहे थे कि प्रेरित्र को अगर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं या प्रेरित्र को समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो हम क्या प्राप्त करते हैं, उससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं, उसका व्यंजक क्या होता है, हम कुछ बनाने के लिए भी दिए हुए थे। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स बनाकर भेजे भी हैं, उनको दिल से सधन्यवाद। चलिए, तो आगे जो हम लोग पढ़ेंगे उसका टॉपिक लिखा जाए तो आगे जो टॉपिक है वो ये है कि धारावाही प्रेरित्र में, धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा, ठीक है, धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू कितना होता है। अब धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू कितना होता है, इसको निकालने के लिए हम लोग कुछ डिराइव्ड करेंगे, कुछ फार्मूला को, उसके पहले कुछ जानेंगे कि हम लोग यहाँ पे क्या-क्या करते हैं। तो यहाँ नाम से पता चल रहा है कि प्रेरित्र है और प्रेरित्र में क्या पास कर रहा है, धारा पास कर रहा है, यानी कि करंट पास कर रहा है प्रेरित्र में, और उसमें चुंबकीय ऊर्जा कितना होता है, यानी कि धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू हम लोग निकालने वाले हैं कि कितना होता है। ठीक है, चलिए, तो अगर हम लोग बात करें कि धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू, तो कुल मिलाकर यहाँ पे हम देखना चाहेंगे तो ये लिखेंगे कि धारावाही प्रेरित्र में, धारावाही प्रेरित्र में, प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान, चुंबकीय ऊर्जा का मान कितना होता है, तो one by two L I square होता है, एल आई स्क्वायर होता है। अतः हम ये बोल सकते हैं कि कोई भी प्रेरित्र में जब करंट पास करते हैं, धारा देते हैं, तो उसमें जो चुंबकीय ऊर्जा होता है, तो ऊर्जा को तो हम लोग यू से भी सूचित करते हैं, लेकिन उसके नीचे बी दे देंगे, यू बी। यू बी का मतलब क्या हुआ, ये चुंबकीय ऊर्जा। चुंबकीय ऊर्जा को हम लोग यू बी से सूचित करते हैं। इसका फार्मूला आता है हाफ एल आई स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हम, हाँ अभी तो फार्मूला होता है जहाँ पे एल क्या है, तो एल का मतलब हम लोग समझते हैं प्रेरित्र, या फिर स्वप्रेरकत्व भी बोलते हैं। आई का मतलब हुआ धारा, ठीक है। तो अगर कोई धारावाही प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू कितना होगा तो हाफ एल आई स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यूबी का फार्मूला हमको पता हो गया, हाफ एल आई स्क्वायर. चलिए अब इन चीज़ों को करने के लिए अब हमको करना क्या होगा वो जरा समझिए। तो अब हम लोग तो ये पता चला कि चुंबकीय ऊर्जा का वैल्यू होता कितना है, ठीक है। अब इन चीज़ों को जरा हम लोग प्रूफ करते हैं। तो इसका प्रूफ करने में हम ऐसा मान रहे हैं कि कोई, कोई परिपथ है जिसमें प्रेर-, प्रेरित्र जोड़े हुए हैं जिसका नाम है एल, ठीक है। एल प्रेरित्र जोड़े हैं और इसका विभव, विभव ए पॉइंट पे है और इसका विभव बी पॉइंट पे, माने ए और बी दो पॉइंट है, दो छोर हैं और इसमें हम लोग करंट पास कर रहे हैं, ठीक है, करंट पास कर रहे हैं। ये हम ऐसा काम क्यों कर रहे हो? क्योंकि इसको हम लोग प्रूफ करने वाले हैं। अच्छा, इसमें कुछ ना कुछ अब मानना पड़ेगा। क्या मानना पड़ेगा पड़ेगा जरा आगे आते हैं। तो इसमें ये मानना पड़ेगा कि एल जो है प्रेरकत्व है या फिर प्रेरित्र है, ठीक है। एल प्रेरित्र है जिसमें हम लोग आई धारा को पास कर रहे हैं। तो इसमें लिखेंगे माना कि एल प्रेरित्र है, प्रेरित्र भी बोलते हैं या फिर इसको प्रेरकत्व भी बोलते हैं, है जिसमें धारा आई प्रवाहित किया जा रहा है, किया जा रहा है। अब यहाँ पे एक चीज आपको समझना पड़ेगा कि अगर इसमें धारा प्रवाहित करने पर इसमें कुछ टाइम के अकॉर्डिंग धारा में वृद्धि हो जाती है, क्यों? यही तो कारण है ना कि हम लोग देखे थे ना फैराडे के नियम में कि अगर एक कोई कुंडली होता था जिसमें बैटरी नहीं होता था लेकिन उसमें चुंबकीय क्षेत्र में उसको गति कराया जाता था, फिर भी उसमें करंट उत्पन्न होता था, राइट। तो यहाँ के बाद से आपको एक चीज़ और लिखना होगा प्रूफ करने में कि अगर हम लोग आई धारा पास कर रहे हैं तो जो धारा की वृद्धि होगी तो वहाँ पे धारा की वृद्धि कितनी हो जा रही है वो हम लोग लिखेंगे। धारा प्रवाहित करने पर, पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे, पैराग्राफ चेंज करके आता है ना इतना छोड़ के, धारा प्रवाहित करने पर वृद्धि दर वृद्धि दर वृद्धि दर कितना होता है? डी आई बटा डी टी। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जब हम लोग I current इसमें दे रहे हैं, धारा प्रवाहित कर रहे हैं, तो इसमें जो धारा में वृद्धि हो रहा है टाइम के साथ, I differentiation of I with respect to time, जैसे डिफरेंशिएशन कैसे हम लोग पढ़ते थे, वही यहाँ पे आई का डिफरेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में, यानी कि समय के सापेक्ष आई का मान तात्क्षणिक वृद्धि हो रहा है। तात्क्षणिक मतलब करंट का थोड़ा सा वैल्यू बढ़ जा रहा है, इसीलिए हम यहाँ पे लिखे हैं डी आई बटा डी टी। अब ए और बी के बीच विभवांतर, ये हम जो लिखे हैं ना पॉइंट ए और बी, तो ए और बी के बीच विभवांतर, तो ए और बी के बीच विभवांतर कितना होगा? तो विभवांतर को हम लोग वी ए बी से सूचित करते हैं, जैसा कि हम लोग पिछले दिन भी प्रूफ किए तो उसमें भी वी ए बी यूज किए थे श्रेणी समांतर क्रम वाले में, प्रेरकत्व का समांतर क्रम। तो यहाँ पे हम लोग ये वी ए बी का वैल्यू क्या देखे हैं कि जो विभवांतर होता है, जो जितना प्रेरकत्व होता है या प्रेरित होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं करंट से, लेकिन यहाँ करंट में वृद्धि की दर क्या है, D I by D T. तो इस तरह से इसको मल्टीप्लाई करेंगे D I by D T. इसलिए हमको यहाँ से पता चला कि वी ए बी का मान क्या होगा, तो एल इंटू डी आई बटा डी टी। क्लियर? अच्छा, यहाँ तक तो ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि वी ए बी बराबर क्या होता है, तो एल इंटू डी आई बटा डी टी, ये तो क्लियर है। अब हम लोग जरा एक और काम करते हैं। हम लोग जानते हैं ना कि अगर ए से लेकर बी पॉइंट तक ले जाने में कुल कार्य कितना होगा, तो ए से लेकर बी तक ले जाने में जो कुल कार्य होगा, आगे हम लोग वही चीज़ लिखने वाले हैं। यहाँ पे देख पा रहे होंगे फिगर है, यहाँ तक के लिखने के बाद आप आगे जो हम इस पेज पे लिखने वाले हैं, ए से ए से बी तक किसी आवेश किसी आवेश क्यू को ले जाने में किया गया कार्य, किया गया कार्य, कार्य को हम लोग डब्ल्यू से सूचित करते हैं। अब आप एक बात बताइए कि ए से बी तक अगर कोई आवेश अगर चलेगा तभी ना करंट पास होगा, या फिर अगर करंट पास हो रहा है तो हम एकदम डेफिनेटली बोल रहे हैं कि ए से बी तक के आवेश प्रवाहित हो रहा है, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़े हुए हैं कि अगर चार्ज गतिमान होते हैं, आवेश गतिमान होते हैं तो करंट आता है, या फिर कहीं करंट है तो आपको अपने से सोचना पड़ेगा कि यहाँ कोई ना कोई आवेश है। तो इसी तरीके से यहाँ पे ए से बी तक के क्यू आवेश को ले जाने में कुल कार्य कितना होगा? तो जितना आवेश रहेगा उतना और जितना विभवांतर रहता है उतना। तो विभवांतर को हम वी ए बी बोल रहे हैं तो Q into V A B, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप एक काम कर सकते हैं, आप ये लिख सकते हैं कि अगर आवेश छोटा सा हो, यानी कि छोटा सा कार्य होगा, जब छोटा सा आवेश को ले जाएगा तो छोटा सा कार्य होगा, क्योंकि हम लोग तो कुल कार्य निकाले हैं। तो अगर यहाँ पे लिखिएगा कि यदि कार्य जो है, आवेश जो है dq हो, यहाँ पे लिखिएगा यदि आवेश, यदि आवेश कितना हो, dq हो। dq हो का मतलब क्या, आवेश dq हो का मतलब ये हुआ कि आवेश बिल्कुल छोटा हो, है ना। तो यदि आवेश अगर dq होगा तब हम लोगों का जो कार्य होगा वो भी बिल्कुल छोटा सा होगा, यानी कि dW बराबर इस Q के जगह पे लिख दीजिएगा dQ into V A B, और यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं dW बराबर dQ into V A B का फार्मूला। यहाँ पे देख पा रहे होंगे, हम यहाँ पे लिखे कि आवेश जो है dq है, dq का मतलब छोटा सा आवेश, तो जब छोटा सा आवेश रहेगा तो छोटा सा कार्य भी होगा, यानी कि W के बजाय हम लोग क्या लिखे हैं dW, तो W के जगह पे dW, Q के जगह पे dQ और VAB, dW का dW लिखें, dQ का dQ लिखें। अब VAB, तो यहाँ पे हम लोग देखें ना VAB का फार्मूला कितना, L इंटू डी आई बटा डी टी, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए L इंटू डी आई बटा डी टी, ठीक है। अब आप एक और चीज यहाँ पे यूज कर सकते हैं, आप यहाँ पे ब्रैकेट में लिखिएगा, चूंकि आई का फार्मूला क्या होता है, Q बटा में आई बराबर होता है Q बटा में क्या, टी, आई बराबर होता है Q बटा में T। तो अगर यहाँ से अगर आपको ये पता चलेगा कि हम लोग यहाँ पे एक और चीज़ लिख सकते हैं, वो कौन सा चीज़, तो वो ये कि I बराबर Q बाई टी होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे छोटा सा Q है ना, हम लोग ये फार्मूला कहाँ जानते हैं पता है, धारा में जानते थे कि एकांक समय में, एकांक समय में जो आवेश उत्पन्न होता है वैसे ही हम लोग धारा कहते हैं। एकांक समय में उत्पन्न आवेश को क्या कहते हैं, धारा कहते हैं। लेकिन इससे हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि जो धारा का मान होगा वो डी क्यू बटा डी टी हो सकता है। क्यों? क्योंकि छोटा सा चार्ज होगा तो छोटा सा टाइम भी लगेगा उसके लिए। अच्छा, जब तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो क्या बनेगा, I into D T बराबर डी क्यू, ठीक है। तो इसी फार्मूला को देखिए, ये वाला जो चीज़ इधर लिखे हुए हैं ये हम पहले पढ़ चुके हैं। I बराबर क्यू बाई टी होता है। अब इस क्यू बाई टी को हम लोग डी क्यू और डी टी में बांट दिए हैं, क्योंकि छोटा सा डी क्यू होगा, छोटा सा आवेश होगा तो छोटा सा टाइम भी लगेगा, यानी कि डी क्यू बटा डी टी, ठीक है। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो आई इंटू डी टी बराबर में क्या बनेगा, डी क्यू। अब हम लोग यहाँ पे डी क्यू के जगह पे क्या रख सकते हैं, I D T. तो इसलिए हम लोग और आगे बढ़ेंगे तो क्या बनेगा, D W is equal to इस डी क्यू के जगह पे I D T, तो यहाँ बनेगा I D T into L D I बटा डी टी, और डी टी डी टी खत्म हो जाएगा। तो कुल मिलाकर क्या बनेगा, D W is equal to यहाँ बनेगा L into I into D I. समझ में आ रहा है, एल ये वाला, आई एक ठो बचा और डी आई का डी आई. अब आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों तरफ समाकलन करना पड़ेगा। समाकलन का मतलब इंटीग्रेशन। देखिए हम बहुत सारा क्या है ना फिजिक्स में कि कोई भी चीज़ प्रूफ करने के लिए हमें समाकलन की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे समाकलन करेंगे तो समाकलन करने से हमें क्या प्राप्त होगा जरा उसके बारे बात कर लेते हैं। दोनों तरफ, दोनों तरफ समाकलन करने पर, तो जब दोनों तरफ से अगर समाकलन करेंगे तो यहाँ हो जाएगा डी डब्ल्यू, यहाँ हो जाएगा एल I D I, ठीक है। और हम लोग जानते हैं ना कितना बार हम लोग यूज किए कि डी एक्स का अगर इंटीग्रेशन रहेगा तो हम लोग एक्स रख सकते हैं, डी एक्स का एक्स रख सकते हैं। उसी तरीके से डी डब्ल्यू है तो इसका डब्ल्यू हो जाएगा, और यहाँ से एल भी कांस्टेंट है, आई भी कांस्टेंट है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब डी एल भी कांस्टेंट है, आई भी, सॉरी एल कांस्टेंट है, तो सिर्फ एल को बाहर निकालेंगे, अंदर क्या बचेगा, तो आई इंटू डी आई. अब एक काम और करना पड़ेगा कि जो हम लोग समाकलन कर रहे हैं वो कहाँ से कहाँ तक, तो आप समझिए हम लोग जो समाकलन कर रहे हैं वो ये ना कि करंट कितना पास आउट होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि करंट जो पास आउट होगा वो हम लोग कितना आएगा। देखिए W is equal to L तो बाहर है, आपको एक फार्मूला देते हैं कि x into D x का जो इंटीग्रेशन होता है x के पावर टू बटा टू होता है। ये अभी आप रट लीजिए इसको, ठीक है, ये फार्मूला को अभी आपको रटना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग मैथ्स में पढ़ेंगे तब इसका मेन लॉजिक पे आएँगे। जब यहाँ x रहे, यहाँ dx रहे तो क्या लिख सकते हैं, x square by two. I रहे, di रहे, इसका इंटीग्रेशन क्या बनेगा, आई स्क्वायर बाई टू। ठीक है, तो इसी तरीके से हम लोग w बराबर क्या निकल गया, one by two L I square. अब जानना चाहिए, हम लोग कई बार फिजिक्स में प्रूफ किए हैं कि जो हम लोगों का कार्य निकलता है, W क्या है, कार्य, और यही जो कार्य का मान है ये चुंबकीय ऊर्जा के रूप में संचित रहता है। कहाँ? तो इस प्रेरित्र में, इस प्रेरकत्व में, है ना। यानी कि जो कार्य हम लोगों का हुआ वो कार्य किस रूप में है, तो एक ऊर्जा के रूप में है। कहाँ है? तो इस प्रेरित्र में है। तो अब आप आगे ऐसे ही लिखेंगे, चूंकि चूंकि यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, सॉरी एक मिनट, हाँ यहाँ पे लिखेंगे, फिर उसके नीचे एरो देकर, चूंकि यह कार्य का मान, यह कार्य का मान प्रेरित्र में, प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा के रूप में संचित है, चुंबकीय ऊर्जा के रूप में संचित है, इसलिए हम ये बोलना चाह रहे हैं कि जो हम लोगों को कार्य मिल रहा है वो किस रूप में है, तो ऊर्जा के रूप में है। इसीलिए W के जगह पे यहाँ पे रख दिए चुंबकीय ऊर्जा, माने कि UB बराबर हाफ एल आई स्क्वायर। तो डियर फ्रेंड, ये जो हम लोगों का हाफ एल आई स्क्वायर, ये फार्मूला है हम लोगों का प्रूफ होता है किसमें, तो प्रेरित्र में कितना चुंबकीय ऊर्जा होता है। आपको अगर कहीं भी सवाल आ जाए कि आप प्रूफ कीजिए कि प्रेरित्र में जो चुंबकीय ऊर्जा होता है वो हाफ एल आई स्क्वायर होगा, तो आप ऐसा ही प्रूफ करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे यू सबका वैल्यू हम बता देते हैं कि सबका सब क्या क्या वैल्यू दिया हुआ है।
पाँच बज गेलै अपने तब पीते।
तो इसमें हम लोग ये देखना चाह रहे हैं कि यहाँ पे यूबी क्या है, तो यूबी के बारे में हम लोग जानते हैं चुंबकीय ऊर्जा है। ठीक है, एल के मान क्या है, तो एल का मतलब हम लोग समझ रहे हैं प्रेरित्र है या प्रेरकत्व है, जिसका ऐसा मात्रा क्या होता है, हेनरी। और आई का मतलब क्या है, धारा है। तो अगर आपको कहीं भी सवाल में अगर ऐसा कुछ रिलेशन आए तो आराम से निकाल सकते हैं। चलिए तो इस इस पे हम लोग कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन लिखा जाए, लिखा जाए 10.5 हेनरी वाला प्रेरित्र, 10.5 हेनरी वाला प्रेरित्र जिसमें जिसमें 2.25 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है, जिसमें 2.25 विद्युत धारा एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है तो तो उस प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान कितना होगा? तो उस प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान कितना होगा? देखिए, चुंबकीय ऊर्जा का जो वैल्यू आंसर आएगा उसको जूल में करेंगे, क्योंकि ऊर्जा का ऐसा मात्रा क्या होता है? जूल होता है, ठीक है। तो यही फार्मूला का यूज करेंगे। देखिए, एल का वैल्यू दिया है और आई विद्युत धारा का वैल्यू दिया है, तो ई फार्मूला से चुंबकीय ऊर्जा का मान निकाल देंगे, बहुत सिंपल है। चलिए एक और क्वेश्चन लेंगे, सेकंड क्वेश्चन लिखा जाए, 7.25 हेनरी वाले प्रेरित्र में 7.25 हेनरी वाले प्रेरित्र में प्रेरित्र में कितना विद्युत धारा प्रवाहित किया जाएगी? कितना विद्युत धारा प्रवाहित किया जाएगी उस प्रेरित्र में उस प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान, उस प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान, उस प्रेरित्र में चुंबकीय ऊर्जा का मान 10 जूल हो जाए, 10 जूल हो जाए। तो आप देख पा रहे होंगे ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें यूबी का वैल्यू दिया है और इसका एल का वैल्यू दिया है, तो आप इससे आई का मान खुद ऑटोमेटिक खुद से निकाल लीजिए फार्मूला का यूज करके। चलिए, तो ये दोनों क्वेश्चन आपको बनाना है न्यूमेरिकल्स के तौर पे। आगे हम लोग बढ़ते हैं, कुछ और सीखते हैं। तो टॉपिक दिया जाए अन्योन्य प्रणय, अन्योन्य प्रेरण, ठीक है। अगले टॉपिक का नाम क्या है? अन्योन्य प्रेरण। अब हम लोग ये पढ़ेंगे कि अन्योन्य प्रेरण क्या होता है। अब इसके बारे में हम लोग सीखेंगे। सबसे पहले इसके नीचे कुछ बात लिखा जाए फर्स्ट एरो देकर, तो लिखेंगे एक कुंडली में, एक कुंडली में धारा के परिवर्तन के कारण, धारा के परिवर्तन के कारण दूसरी कुंडली में, दूसरी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, दूसरी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने की घटना को, उत्पन्न होने की घटना को अन्योन्य प्रेरण कहा जाता है। होने की घटना को अन्योन्य प्रेरण कहा जाता है। चलिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कि अन्योन्य प्रेरण क्या है, जरा इसको समझते हैं। सबसे पहले इसको समझने से पहले कुछ इसमें फिगर बनाना होता है। जैसे मान लिया कि एक प्रेरण है, प्रेरण का मतलब प्रेरकत्व है, ठीक है। यहाँ पे एक और हम लोग बनाते हैं फिगर,
हाँ बना ले हथुन सुबेरे सुबेरे खा लेलथुन तो का
ठीक है। तो यहाँ तक के दो गो हम लोगों का यहाँ पे कुंडली है, प्रेर प्रेरित प्रेरित है, जिसका नाम है एक पी और एक एस। एस का मतलब सेकेंडरी और पी का मतलब प्राइमरी, यानी कि इसको हम लोग प्राथमिक भी बोलते हैं, इसको द्वितीयक भी बोल सकते हैं। द्वितीयक कुंडली, ये हुआ प्राथमिक कुंडली मतलब प्राइमरी क्वाइल, ये हो गया सेकेंडरी क्वाइल, ठीक है। इसमें ये बोला जा रहा है कि अगर यहाँ पे प्रतिरोधक है, इसको हम लोग प्रतिरोधक बोलते हैं, यहाँ पे बैटरी जुड़ा हुआ है, यहाँ पे ये बैटरी का साइन है, ये प्लस है, ये माइनस है, और यहाँ पे फिर एक कुंजी है, ये देखिए कुंजी है, और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ गैल्वेनोमीटर एक जुड़ा हुआ है, एक गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। ये फिगर से आपको समझना है कि ये फिगर क्या बोल रहा है। देखिए दो तरह का कुंडली है, एक प्राइमरी है और एक सेकेंडरी है। आप यहाँ से देख पा रहे होंगे कि इस वाले में हम लोग बैटरी जोड़े हुए हैं, तो अगर किसी एक कुंडली के वजह से दूसरी कुंडली में धारा जाता है तब उसको बोलते हैं प्रेरित धारा, तब उसको क्या बोलते हैं, प्रेरित धारा। लेकिन आप ये समझिए कि जब एक कुंडली के वजह से दूसरी कुंडली में बैटरी का भी मान चल जाए, कुछ वोल्ट प्रवाहित हो जाए, जैसे इसमें अगर हम लोग स्विच ऑन करेंगे तो इसके वजह से इसमें जितना भी होगा चुंबकीय क्षेत्र चला जाएगा। यहाँ से देख पा रहे होंगे हम बना रहे फिगर, तो यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र का वैल्यू आ जाएगा इसके वजह से। जब इसके वजह से इसमें आएगा तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि इसमें भी कुछ ना कुछ विद्युत वाहक बल यानी कि ईएमएफ, बैटरी का कुछ मान इस कुंडली में भी, सेकेंडरी कुंडली में भी आ जाता है, और यही घटना को हम लोग बोल देते हैं
कौन भागत हले कौन गोटिया?
अन्योन्य प्रणय प्रेरण। तो यही घटना क्या कहलाता है, अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। तो इस फिगर को अच्छे से बना लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप इसको दिखा भी सकते हैं, नहीं भी दिखा सकते हैं, दिखा दिखाइएगा तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि बुक का फिगर जरा दिखा देते हैं आपको, जो आपको अगर अच्छा लगे उसको बना लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे ये बुक का फिगर है, ये वाला फिगर है ना। तो अगर आप ये बनाना चाहें तो बात वही है, यहाँ पे भी बना सकते हैं, जो कुछ अच्छा लगे आपको। तो इस तरीके से आज के क्लास को यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियोस में अगले टॉपिक्स के साथ। तो आज तक कितना ही, धन्यवाद।